बिहार सरकार को क्या हो गया है, किस रास्ते पे जा रही है, किसको खुश करना चाह रही है बिहार सरकार? ये नीतीश कुमार जी को किस बात का ध्यान है? आज जो बिहार में छुट्टियां होती थी, जितिया पे, विश्वकर्मा पूजा पे, श्री कृष्ण जन्म जो अष्टमी है उस पे सारी छुट्टियां रद्द कर दी गई। उस तरह दिवाली या छठ के बीच में जो नौ दिन की थी होती थी उसको चार दिन कर दिया गया। यानी आप क्या संदेश देना चाहते हैं, किसको खुश करना चाहते हैं? बिहार में किसी भी धर्म और समाज के लोग किसी की छुट्टी रद्द करने की मांग नहीं करते, लेकिन आप छुट्टी रद्द करके अब जन्माष्टमी भी नहीं लोग मंगाए, मनाएगा, जितिया भी नहीं मनाए। आखिर जो सरकारी काम में लोग हैं वो कहाँ जाएंगे? इस तरह छुट्टी रद्द करना ये दुर्भाग्यपूर्ण है। जिस रास्ते पर बिहार सरकार चल रही है इसका पतन निश्चित है। बिहार के लोग इसको कभी स्वीकार नहीं करेंगे, इसका घोर प्रतिकार करेंगे पूरे बिहार के लोग। तुरंत से इस आदेश को बिहार सरकार को वापस लेना चाहिए।
सर, जेडीयू का कहना है पीएम कैंडिडेट नीतीश जी होने चाहिए और आम आदमी पार्टी कहती है कि केजरीवाल को पीएम कैंडिडेट होना चाहिए।
हाँ जी, देखिए, बिहार के अंदर जिस तरह की भाषा Lalu Yadav जी ने बोली है ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि प्रधानमंत्री की नरेटी पकड़ेंगे। अरे प्रधानमंत्री की जो नरेटी है वो 140 करोड़ लोगों के बराबर है। वो पूरे देश के नेता हैं, ग्लोबल लीडर हैं। जिस तरह की भाषा बोली जा रही है ये देश की जनता कहीं स्वीकार नहीं करेगी। आज प्रधानमंत्री जी पूरे देश दुनिया में उनका नाम है, ग्लोबल लीडर हैं। और यहाँ पर जो एनडीए, जो पुराना हमारे यहाँ जो एनडीए अलायंस है उसके सामने ये जो घमंडिया अलायंस है कहीं टिकने वाला नहीं है। और अभी से घमंड वाली भाषा वो लोग बोल रहे हैं। ये लोग कह रहे हैं झंडा एक होगा, यहाँ नेता एक नहीं है, उनके दिल मिले हुए नहीं है, ये एक कैसे हो जाएंगे? और जिस तरह की भाषा बोली जा रही है कि जब टीम का कैप्टन ही तय नहीं है तो आखिर इसका होने वाला क्या है? एक झंडा से क्या हो जाएगा? टीम में कोई कैप्टन नहीं है, कोई नेतृत्व नहीं है, हर सपनों के सौदागर इकट्ठे हो रहे हैं। ये सब ने हसीन सपने प्रधानमंत्री पद के देख रखे हैं और प्रधानमंत्री का पद खाली होने वाला नहीं है। इस पद पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं और वो रहेंगे। और जितना घमंडिया गठबंधन के लोग नरेंद्र मोदी जी को गाली देंगे, जनता उनसे उतना प्यार करेगी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।